दोस्तो PIR Sensor पर मैंने काफी वीडियो बना लिये हैं आज की वीडियो में मैल आया हूँ Microwave Sensor जो है Box Type आपने लास्ट वीडियो देखा ही होगा जिसमें मैंने PIR और Microwave Motion Sensor का Comparison बताया था नहीं देखा हो तो guys जल्दी से देख लो उससे आपको आज का वीडियो समझने में बिलकुल भी परेशानी नहीं होगी तो दोस्तो ये है Box Type Microwave Motion Sensor इस Motion Sensor को आप ऐसे जगा लगा सकते हो जहां आपको लगता है कि Electricity सेव हो सकती है Microwave Motion Sensor दोस्तो Doppler Effect पर चलते हैं तो ये काफी Sensitive होते हैं पर्टिकिलर इस Sensor की बात करें तो आप देख सकते हो इसकी साइस काफी छोटी है Black Tee Electric Company से आप इसे Best Price में खरीद कर Resale करो क्यूंकि मार्केट में काफी Demanded Product है ये आज मैं आपको इसकी Wiring, Specifications, Demonstrations सब बताने वाला हो इस Sensor में एक खास Feature है जिसे भी मैं डिसकस करूँगा आप करो चैनल को सबस्क्राइब तब तक मैं स्टार्ट करता हूँ आज का वीडियो ये Box Packaging है दोस्तो इसके अंदर आपको मिलेगा एक User Manual जिसमें Installation Wiring के बारे में बताया है साथ ही कुछ Troubleshooting Solutions भी है और ये रहा हमारा Motion Sensor काफी छोटी साइज है लेकिन दोस्तो ये छोटा बम बड़ा धमाका है ABS Plastic Material Body है Size देख लो ये Circle देख रहे हो यहाँ से ही बाबू डिटेक्शन करता है ये Product की Backside है N, Neutral है L-Load का Point है और L याने Live Base 230V AC Screw वाले Connectors नहीं है Push and Connect वाला सिस्टेम है तो ये जल्दी से हो जाता है इस Microwave Sensor में आप Luxe Adjust कर सकते हो Time Delay Adjust कर सकते हो और Main चीज Sensitivity याने Range इसकी Adjust कर सकते हो ये Microwave Signal Emit करता है तो क्या ये Harmful रहेगा Absolutely not guys ये 0.2mW से भी कम Frequency Output देता है Compare करे इसे अगर Mobile Phone या Microwave के 1000mW Frequency Output से तो ये उसका सिर्फ 5000वा हिस्सर Transmit करता है सो ये Harmful नहीं है Physical Dimensions दोस्तो 40mm चोड़ा Approximately 65mm लंबा और 25mm मोटा है ये चलो Specifications में सब Numbers क्लियर करते हैं ये Sensor 220V से 240V AC पर Operate होदा है TUV Certified Product है ये बिलकुल भी Harmful नहीं है इस पर आप 1200W Energy Saving Load और 300W Incandescent Load लगा सकते हो Detection Range दोस्तो 180 degree भी है और 360 degree भी है ऐसे कैसे अगर आप बॉल पर इसे लगाते हो तो 180 degree range provide करेगा ceiling पर लगाते हो तो 360 degree का circular zone नीचे create करेगा तो detecting distance क्या होगा बॉल पर 5 meter to 15 meter adjustable और ceiling पर लगाते हो तो 2 meter से 16 meter के diameter वाला circular detection area बनाएगा which is also adjustable Day and night operation के लिए 3 से 2000 lux setting है इसमें जो आप adjust कर सकते हो के application के according IP20 rating के साथ आता है ये तो indoor ही इसे use करोगे तो better रहेगा क्योंकि IP20 आने no waterproof और no shock proof shock in the sense इस product को आपको physically गिराना वगेरे नहीं है चुले आप wiring करते हैं ये रहा मेरा load और ये रहा 230 volts AC plug wire सबसे पहले दोनो common neutral बनाते हैं उसे डालना है N वाले point पर ऐसे press किया wires अंदर डाली और release किया बस that's it इतना simple है ये 230 volts की red wire डालते है press insert and release और finally load की red wire बीच वाले point पर याने L dash पर लगानी है दिन में टेस्ट कर रहे हो तो लक्स maximum sun पर sensitivity maximum time minimum 10 seconds टेस्ट करते हैं आन करने के बाद load LED blink होगी एक बार और फिर on रहेगी इसका मतलब sensor अभी active हो चुका है मैं एक-एक step sensor से दूर जाऊंगा let's see कि ये दूसरे रोंग से line of sight में detect करेगा या नहीं perfect दोस्तो detection तो flawless है आपने देखा कि मैं दूसरे रोंग में था फिर भी इसने redact किया बीच के जो wall obstacles थे वो उसने overcome कर दिये अब इसके ओपर glass रखकर एक बार try करते हैं working so perfect दोस्तो without wasting time आप अगर इसे खरीदना चाहते हो तो जल्दी से डिस्क्रिप्शन में जाकर seller black director company से contact करो या मैंने description में ही purchase links भी दी है वहां से भी आप इसे best price में खरीच सकते हो microwave motion sensor को कोई तोड नहीं है दोस्तो वीडियो पसंद आई हो तो like और share करना क्योंकि आगे भी ऐसे वीडियो में बनाने वाला हूँ personal inquiry के लिए आप हमारे instagram page पर भी हमें DM कर सकते हैं उसकी भी link हमने description में provide की है ऐसी information से भरे वीडियो अगर आप future में भी चाहते हैं तो channel को subscribe करें और वीडियो को like करें आपके सवाल, doubts या सुझाओं हमें comments करें हम पूरी कोशिश करेंगे reply करनी की तो गाइस मिलते हैं अगली वीडियो में तब तर टेक केर एंड जय हिंड